नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel Kurukshetra university से अगर कोई स्टूडेंट डिस्टेंस एजुकेशन से बीएड करना चाहता है तो उसके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में डिस्टेंस बीएड के लिए जितनी भी जानकारी होगी आपको इस वीडियो में मिलेगी। सिर्फ आपका काम है वीडियो के साथ अंत तक बने रहना ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। और अगर किसी को regular से करनी है बीएड तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो डाल रखी है, आपको मिल जाएगी, मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो में मैं आपको जुलाई सेशन 2023 के लिए एडमिशन की डेट क्या रहेगी, पोर्टल कब ओपन होगा और साथ ही साथ बीएड की जानकारी यानी कि आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर या फिर कितनी सीटें रहती हैं, कौन से सब्जेक्ट होते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, या फिर जो टीचिंग एक्सपीरियंस के लिए जो परफॉर्मा होता है, क्योंकि वो आज यूनिवर्सिटी ने अपनी साइट पर अपलोड कर दिया है, उसकी भी बात करूंगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, उसको जाकर फॉलो करें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि इसमें सीटें कितनी रहती हैं। 500 सीटें रहती हैं इसमें, 500 जनवरी सेशन के लिए, 500 जुलाई सेशन के लिए। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा सिर्फ। उसके बाद बैचलर या फिर मास्टर डिग्री में आपके 50% नंबर होने चाहिए। अगर कोई एस सी एस टी है या फिर डिसेबल पर्सन है उसके लिए सैंतालीस पॉइंट फाइव परसेंट चल जाएगा। अगर कोई बी टेक से रिलेटेड कोर्स है या फिर बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है तो उसके लिए 55% रहेगी परसेंटेज। और इसमें एस सी एस टी रहेगा कोई स्टूडेंट तो उसके लिए fifty two point two five percent percentage रहेगी। और उसके बाद आपके पास या तो एन सी टी से कोई भी डिप्लोमा हो आपके पास तो चल जाएगा आपका, किसी टीचिंग एक्सपीरियंस में या फिर टीचिंग में एजुकेशन में आपका कोई डिप्लोमा हो, या फिर एलिमेंट्री एजुकेशन में आपका आपने टीचिंग की हो, या फिर आपके पास कोई भी जे बी टी वगैरह कोई भी कोर्स हो तो आप, अ, बीएड कर सकते हैं। और अगर आप किसी स्कूल में या फिर किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में, प्राइवेट में या फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में आप टीचर हो या फिर टीचिंग करते हो तो भी आप टीचिंग करते हो तो भी आप बीएड कर सकते हैं। उसके बाद जो टीचर एक्सपीरियंस के लिए जो सर्टिफिकेट आपको फिल करना पड़ेगा वो आज यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है, ठीक है, अपनी साइट पर आप वो डाउनलोड कर ले। जिन्होंने भी बीएड में एडमिशन करवाना है उसको फिल करके रख लेना, फिर एडमिशन के टाइम आपको उसको फिल करना, अपलोड करना पड़ेगा। और साथ ही साथ ये वहीं से आपको फिल करवाना है जहाँ से आपने, जहाँ भी आपने टीचिंग एक्सपीरियंस किया है, जिस भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में। इंपॉर्टेंट बातें, और आपको फ़ीस तभी पे करनी है जब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, उससे पहले फ़ीस पे नहीं करनी। और या फिर आपको डिस्टेंस एजुकेशन का कोई भी मैसेज आएगा फ़ीस के लिए तब आपको पे करनी है फ़ीस। उसके बाद ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना पड़ेगा डिस्टेंस एजुकेशन में जब आपका एडमिशन हो जाता है। और एस सी एस टी या फिर ओ बी सी जो भी ये आपको यहाँ पर कैटेगरी दिखाई है, इनका जो रिजर्वेशन जो शेड्यूल रहेगा वो हरियाणा गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग रहेगा। अब बात करते हैं आपके एडमिशन की डेट की। जुलाई सेशन 2023 के लिए बीएड का जो एडमिशन का शेड्यूल रहेगा वो 16 अगस्त से आपका एडमिशन शुरू हो जाएगा। और अगर आपको किसी भी कोर्स में एडमिशन करवाना है जनवरी सेशन या जुलाई सेशन 2023 के लिए, उस पर मैंने अलग से वीडियो डाल रखी है, डिस्टेंस एजुकेशन वाली प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अगर किसी को बीएड जनवरी सेशन में करवाना है 2023 में तो उसका शेड्यूल भी आप वहीं पर देख सकोगे। उसके बाद बात करते हैं कि फ़ीस कितनी रहती है इसकी। फ़ीस आपके लिए बीएड के लिए जो फ़ीस रहेगी, टोटल फ़ीस रहेगी तैंतीस हज़ार चार सौ और इसकी एक ईयर की फ़ीस रहेगी सोलह हज़ार सात सौ, ऐसे ही सोलह हज़ार चार सात सौ रुपये सेकेंड ईयर के लिए। उसके बाद बात करते हैं जो परफॉर्मा मैंने बताया था टीचिंग एक्सपीरियंस के लिए, वो कौन सा परफॉर्मा रहेगा। वो ये परफॉर्मा रहेगा जिन्होंने भी टीचिंग एक्सपीरियंस किया है किसी भी कॉलेज, स्कूल, कहीं भी, तो वो ये परफॉर्मा आपको फिल करना पड़ेगा। ये आपको आज अपलोड कर दिया है, इसको जल्दी से डाउनलोड करके फिल कर सकते हैं या फिर मेरे टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा। इसको फिल कर देना, जो भी इन्फॉर्मेशन इन्होंने मांगी है यहाँ पर फिल करके जहाँ भी आपने एक्सपीरियंस किया था, टीचिंग एक्सपीरियंस की थी, वहाँ पर आप इसको फिल करवाओगे। उसके बाद बात करते हैं कि मीडियम क्या रहेगा इसका। आप हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम से बीएड कर सकते हैं। और यहाँ पर बीएड फर्स्ट ईयर के यहाँ पर इन्होंने सब्जेक्ट दिखाए हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ले लीजिएगा क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाएगी। यहाँ पर इन्होंने नंबर भी बताए हैं कि जैसे फर्स्ट, थर्ड और जो छठे नंबर का सब्जेक्ट है इसमें आपका सौ नंबर का होगा पेपर। ऐसे ही यहाँ पर जो फोर्थ नंबर है इसमें आपके टू पार्ट इन्होंने बोला है पचास पचास नंबर के। ऐसे इन्होंने एक्सप्लेन कर रखा है कि कितने नंबर का कौन सा पेपर होगा, आप देख सकते हैं इसको। और उसके बाद इन्होंने बताया कि दो सालों की बीएड होती है, अगर कोई स्टूडेंट दो सालों में कंप्लीट नहीं कर पाता, रिपेयर आ जाती है, तो मैक्सिमम टाइम आपको पाँच सालों का दिया जाएगा। पाँच सालों के अंदर आपको इसको कंप्लीट करना होगा। और यहाँ पर सेकंड ईयर के में अगर किसी को डायरेक्ट एडमिशन लेना है तो उसके लिए भी यहाँ पर कंडीशन दिखाई है कि बीएड फर्स्ट ईयर आपकी इस यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। और यहाँ पर बीएड सेकंड ईयर के भी सब्जेक्ट इन्होंने दिखाए हैं, ऐसे ही इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, नंबर भी बताए हैं कि किस सब्जेक्ट के कितने नंबर हो गए। तो ये पूरी डिटेल वीडियो थी, सारी जानकारी मैंने आपको बता दी है। और ये जो टीचिंग एक्सपीरियंस वाला सर्टिफिकेट है जल्दी से डाउनलोड करके इसको फिल करके रख लो, क्योंकि ये एडमिशन में काम आएगा। आप इसको फिल करके वहाँ पर अपलोड करोगे, सभी जानकारी हो चुकी है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक share जरूर करना। धन्यवाद, जय हिंद।